2024 की 10 Upcoming movies बताता हूँ, जिनमें आपको Action adventure फैंटेसी और कॉमेडी सब देखने को मिलेगा। इनमें से कई मूवीज का इंतजार तो मैं बहुत टाइम से कर रहा हूँ और शायद आप भी कर रहे होंगे। तो चलिए बिना किसी फालतू की बकवास की वीडियो को शुरू करते हैं। हमारी टेंथ नंबर की मूवी है नोस्फेरातु या नोस्फेराटू। ये एक हॉरर मिस्ट्री मूवी होने वाली है जो रिलीज हो गई 25 दिसंबर 2024 को। कहानी नाइनटीन सेंचुरी की एक जर्मन लेडी की है, जिसे एक वैम्पायर द्वारा परेशान किया जाता है, या ऐसा कह सकते हैं कि ये वैम्पायर उस लेडी को मारना चाहता है। इसी नाम से शायद पहले भी कोई मूवी आ चुकी है। खैर बात करते हैं नाइन्थ नंबर की मूवी की। तो हमारे नाइन्थ नंबर की मूवी है सोनिक द हेडगेहॉग थ्री। ये एक Action adventure मूवी होने वाली है जो रिलीज होगी 20 दिसंबर 2024 को। मैं बता दूं कि ये मूवी इस सीरीज की थर्ड मूवी है और इससे पहले वाली दोनों मूवीज मैंने देखी है और दोनों ही बहुत ही कमाल की मूवी है भाई लोग, और इसीलिए मैं इसके तीसरे पार्ट के लिए भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। बात करें हमारी आठवीं नंबर की मूवी की तो उसका नाम है moana2. ये एक फैमिली एडवेंचर मूवी है जो रिलीज होने वाली है 27 नवंबर 2024 को। अगर आपने इसके पिछले पार्ट को देखा है जो 2016 में आई थी तो आपको पता ही होगा कि ये मूवी कितनी कमाल की है, और ये एक एनिमेटेड मूवी होने के बाद भी मुझे इतना ज्यादा पसंद है कि मैं इसके सेकंड पार्ट को भी देखना चाहूंगा। हमारी सेवेंथ नंबर की मूवी होने वाली है joker2.
Well, I'll tell you what's changed.
ये एक म्यूजिकल थ्रिलर मूवी होने वाली है जो रिलीज हो गई 2 अक्टूबर 2024 को। अगर आपने इस मूवी के फर्स्ट पार्ट देखी है तो आपको पता ही होगा कि ये मूवी किस लेवल की थी। अगर ये मूवी उस लेवल की हुई तो पक्का बवाल मचाने वाली है। वैसे भी मुझे डीसी वालों पर बहुत कम ही उम्मीद रहता है कि अच्छी मूवीज दे देंगे। तो हमारे सिक्स नंबर की मूवी होने वाली है स्माइल 2।
To end it.
ये एक हॉरर मिस्ट्री मूवी होने वाली है जो रिलीज होगी 18 अक्टूबर 2024 को। तो भाई लोग अगर आपको हॉरर मूवीज देखना अच्छा लगता है तो इसके फर्स्ट पार्ट को जाकर देखो, डेफिनेटली आपको बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। मैंने इस मूवी के फर्स्ट पार्ट को देखा है और अगर इस मूवी का सेकंड पार्ट इससे दो लेवल और ऊपर हो गया ना भाई लोग तो मजा आ जाएगा। इसके बाद हमारी फिफ्थ नंबर की मूवी होने वाली है हेरेटिक। ये भी एक हॉरर मूवी होने वाली है जो रिलीज होगी 8 नवंबर 2024 को। मार्वल और सोनी की तरफ से हमारे फोर्थ नंबर की मूवी होने वाली है क्रेवन द हंटर। ये एक साईफाई एक्शन मूवी होने वाली है जो रिलीज हो गई 13 अक्टूबर 2024 को। मार्वल मूवी होने के बाद भी इस मूवी का उतना हाइप नहीं है जितना इसे होना चाहिए था। खैर देखते हैं इस मूवी का क्या होने वाला है, लेकिन मार्वल फैन होने के नाते मैं इस मूवी को जरूर देखना चाहूंगा। कहीं स्पाइडरमैन का कैमियो ही देखने को मिल जाए। हमारी थर्ड नंबर की मूवी है gladiator2. ये एक Action adventure मूवी होने वाली है जो रिलीज होगी 15 नवंबर 2024 को। इसकी फर्स्ट पार्ट आई थी 2000 में, जिसकी आईएमडीबी रेटिंग थी 8.5 आउट ऑफ 10। तो आप समझ ही सकते हो कि मूवी किस लेवल की थी। वैसे आपको हिस्टोरिकल वॉर एक्शन मूवीज देखना पसंद है तो ये मूवी आप देख सकते हो। हमारी सेकंड नंबर की मूवी है रेड वन। ये एक एक्शन कॉमेडी मूवी होने वाली है जो रिलीज होगी 15 नवंबर 2024 को। भाई मैं इस मूवी के लिए इतना ज्यादा एक्साइटेड हूँ कि इस मूवी को मैंने सेकंड नंबर पे रखा है। इस मूवी में आपको क्रिस इवेंस और द रॉक एक साथ देखने को मिलेंगे। और फाइनली हमारी फर्स्ट नंबर की मूवी है venomthelastdance.
ये एक साईफाई एक्शन मूवी होने वाली है जो रिलीज होगी 25 अक्टूबर 2024 को। अब इस मूवी को मैंने फर्स्ट नंबर पे क्यों रखा है ये तो आप ट्रेलर देख के समझ ही गए होंगे। वैसे आपको क्या लगता है ये मूवी डेडपुल एंड वोल्वरिन के रिकॉर्ड को तोड़ पाएगी? ये आप comment करके बताओ। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही वीडियोज़ के लिए।